Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे aibe17 result के बारे में। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार फिर से आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं aibe17 result के बारे में। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि aibe17 का जो आंसर की आया था उस पर ऑब्जेक्शन रेज करने की जो आखिरी डेट थी वो 20 फरवरी तक थी, यानी कल तक वो डेट थी। अब वो डेट ख़त्म हो गई है। अब जो है आज में भी हो सकता है कि aibe17 का रिज़ल्ट पब्लिश कर दिया जाए। ऐसा बहुत सारे जो मीडिया वेबसाइट्स हैं वहाँ से भी ये ख़बरें आ रही हैं, वहाँ से भी पता चल रहा है कि आज जो है aibe17 के नतीजे आ सकते हैं। तो अब नतीजे किस तरीके से आएंगे, कैसे आएंगे, चूँकि हर एग्ज़ाम में ऐसा हुआ है कि दो तरह के रिज़ल्ट आते थे, एक पास कैंडिडेट का और दूसरा विथहेल्ड कैंडिडेट का। विथहेल्ड का मतलब होता है ये होता है कि आ, कुछ अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में फॉर्म भरते समय कोई कमी रह गई हो या कुछ करेक्शन आ गया हो, इस वजह से आपका रिज़ल्ट रोक दिया जाता है। तो जिन लोगों का रिज़ल्ट रोका जाता है उनका जो है रिज़ल्ट विथहेल्ड करके आता है, विथहेल्ड लिख के आता है। और उन लोगों की एक जो है बाकायदा अलग से लिस्ट भी प्रकाशित होती है और उसमें जो है सारे जितने लोगों के डॉक्यूमेंट्स में कुछ कमी होती है उनका जो रिज़ल्ट है वो एक सेपरेट लिस्ट में आती है विथहेल्ड लिख के, और उनको फर्दर जो है मौका दिया जाता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स में फॉर्म भरते समय आपने ये चीज़ें नहीं लगाई हैं या ये कमी है, तो फर्दर जो है उनको जो है ऑब्जेक्शन करके उसको सही करने का समय दिया जाता है। उसके बाद से पुनः जो है जब उनकी तरफ से जो गलतियां की गई थी उनमें सुधार कर दिया जाता है तो फिर से दोबारा उनकी रिज़ल्ट पब्लिश होती है। तो आप लोग बिल्कुल घबराइएगा नहीं, अगर विथहेल्ड करके आप।